हेलो गाइस, आज आपको class8 आपका सब्जेक्ट science और ये आपके फाइनल एग्जाम का प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर है। चलिए आज हम इस प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। ये आपका क्वेश्चन पेपर 60 मार्क्स का है और ये आपको ढाई घंटे में करना होगा। चलिए हम इसको सॉल्यूशन करते हैं इस पेपर का। इसमें आपका section A objective type questions आएंगे खंड के में, और ये 12 मार्क्स का है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड को जल में घोलने पर निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल बनता है? इसमें फर्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन है सल्फ्यूरिक एसिड या बी सेफ्यूरस एसिड या थाइसल्फ्यूरस अम्ल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपका आंसर होगा सल्फ्यूरिक एसिड ए, जरा ए सल्फ्यूरिक एसिड। और फिर है छड़ के आकार के जीवाणु कहलाते हैं। इसमें ऑप्शन है बैसिलस या बी कोकस या सी विब्रियो या फिर डी स्पिरिलम। इसमें आपका आंसर होगा ए बैसिलस। फिर उस प्रक्रिया का नाम लिखिए जिसमें टैडपोल युवा मेंढक में विकसित होते हैं। इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन है बडिंग, सेकंड है निषेचन, थर्ड है कायापलट और डी है एम्बेडिंग। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर होने वाला है कायापलट, मेटामॉर्फोसिस। फिर 1 किलोग्राम वजन बराबर होता है। ए ऑप्शन है nine point ninety eight N, B है nine point eight N and C है zero point ninety eight N या D zero point ninety eight N. इसमें आपका आंसर होगा बी नाइन पॉइंट एट एन। फिर है परावर्तक सतह के टकराने वाली प्रकाश की किरण कहलाती है। इसमें ऑप्शन क्या है, घटना किरण, परावर्तित किरण या अपवर्तित किरण या सामान्य किरण। इसमें आपका आंसर होगा परावर्तित किरण। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, beam of light striking the reflecting surface is called. इसमें आपका आंसर होगा बी रिफ्लेक्टेड रे। फिर है सिक्स्थ क्वेश्चन, धातुओं को खींचकर पतले तारों में बदलने की क्षमता को कहते हैं। क्या कहते हैं, लचीलापन या नंदिनता या सोनोरिटी या चालकता। इसमें आपका आंसर होगा लचीलापन, ए डक्टिलिटी, ठीक है। फिर है सेवन्थ क्वेश्चन, एल्यूमिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता इसे तार के रूप में उपयुक्त बनाती है? इसमें आपका ए है लचीलापन और बिजली को एक अच्छा कंडक्टर, फिर बी है केवल बिजली का सुचालक, या सी केवल लचीलापन, या डी अज्ञात वर्धनीयता। इसमें आपका आंसर होगा ए लचीलापन और बिजली का एक अच्छा कंडक्टर। ये रखा ductility and a good conductor of electricity. फिर है एट्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका उपयोग भोजन के रूप में नहीं किया जाता परीक्षक? इसमें आपका आंसर होगा D methane. Which of the following is not use a good a food preservatives? इसमें आपका आंसर डी है मीथेन। फिर है नाइन्थ क्वेश्चन, वह जानवर जो बच्चों को जन्म देते हैं क्या कहलाते हैं? तो इसमें आपका आंसर होगा जरायुज। और बी ऑप्शन है अंडाकार, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं, तो आपका ए होगा। The animal which give birth to young ones are called viviparous.
फिर है टेंथ क्वेश्चन, पृथ्वी द्वारा वस्तुओं को अपनी ओर खींचने के लिए लगाया गया बल कहलाता है। इसमें फर्स्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक बल, फिर है बी गुरुत्वाकर्षण बल, फिर है मांसपेशी बल या संपर्क बल। इसमें आपका आंसर होगा बी गुरुत्वाकर्षण बल। फिर इलेवेंथ क्वेश्चन, एक किरण को अपतन कोण क्या है? यदि परावर्तित किरण आपतित किरण से 90% के कोण पर हो तो क्या होगा? ए है 60 डिग्री, बी है 45 डिग्री, थर्ड है 90 डिग्री एंड डी है 180 डिग्री। तो इसमें आपका आंसर होगा बी 45 डिग्री। यही है इंग्लिश में what is the angle of incidence of ray if the reflected ray it an angle of 90 degree to the incident ray. इसमें आंसर होगा बी 45 डिग्री। फिर है इलेवेंथ क्वेश्चन, नहीं ट्वेल्थ क्वेश्चन, पौधों और जंतुओं में युग्मकों के संलयन और की ओर ले जाने वाली प्रक्रिया कहलाती है। एक विकास, बी निषेचन या सी विकास या डी संलयन। इसमें आपका आंसर होगा फर्टिलाइजेशन, निषेचन। फिर है सेक्शन बी, आपका है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है a force of hundred N is apply of an area of four metre square, compute pressure being apply on the area. और सेकंड क्वेश्चन है state the law, state the two laws of reflection. Two laws reflection बताने। अगर आपको इन क्वेश्चन आंसर के भी आंसर चाहिए तो आप मुझे कमेंट करना, मैं इसके भी वीडियो जरूर लेके आऊँगा। फिर आपका थर्ड क्वेश्चन है explain briefly in the life cycle of frog. फिर है why aluminium is use for wrapping of food items, मतलब एल्यूमिनियम को उपयोग भोजन के लपेटने में क्यों किया जाता है। और फिर है fifth question, what is the role of bacteria in increasing the soil fertility, मतलब बढ़ाने में जीवाणु की क्या भूमिका है मिट्टी की उर्वरता। और अथवा में दे रखा है what are viviparous and oviparous animal, ये दोनों क्या हैं। तो मतलब आपका इसमें कितने क्वेश्चन करने हैं आप देख लें। जैसे कि आपको उसमें फर्स्ट करना है, थर्ड में से आपको चॉइस दे रखी है, इन दो में से कोई एक करना है, और फोर्थ और फिफ्थ दोनों ही करने हैं, मतलब फिफ्थ में से भी यहाँ चॉइस है। फिर आपका section C long answer type questions, इसमें write the ways to protect your eyes, आंखों की सुरक्षा के उपाय लिखिए, उपाय लिखने हैं। समझाइए कि मलेरिया मनुष्य में कैसे फैलता है, और अथवा में दे रखा है आईएफसी से बच्चे पैसे कैसे पैदा होते हैं, तकनीक, ऐसे शिशु को क्या कहते हैं, ये लॉन्ग आंसर है। How are babies produce through I F V techniques, what are such babies called. फिर आपका section D competency source base questions eight to eleven तक, ठीक है। अनुच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, किन्हीं तीन को कीजिए। ये आपका एक अनुच्छेद है, इसे चलो पढ़ लेते हैं, फिर इसमें से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हम उन्हें भी हल करेंगे। जब भी आप बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर आपको कुछ एंटीबायोटिक गोलियां, कैप्सूल या पेनिसिलिन जैसे इंजेक्शन दे सकते हैं। इन दवाओं का स्रोत सूक्ष्मजीव है। यह दवाएं रोग पैदा करने वाले सूक्ष्मजीवों की वृद्धि को मार देती हैं या रोक देती हैं। ऐसी दवाओं को एंटीबायोटिक्स कहा जाता है, ठीक है, एंटीबायोटिक्स कहा जाता है। फिर है आजकल जीवाणु और केव कवकों से अनेक प्रतिजैविकों का उत्पादन किया जा रहा है।
स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन और एरिथ्रोमाइसिन कुछ सामान्य ज्ञात कुछ सामान्य ज्ञात एंटीबायोटिक्स हैं जो कवक और बैक्टीरिया से बने होते हैं। एंटीबायोटिक विशिष्ट सूक्ष्मजीवों के बढ़ने से निर्मित होते हैं और विभिन्न प्रकार की बीमारियों को ठीक करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। पशुओं में माइक्रो माइक्रोबियल संक्रमण को रोकने के लिए पशुओं और कुक्कुट के चारे और एंटीबायोटिक्स भी मिलाए जाते हैं। उनका उपयोग कई पौधे की बीमारियों को नियंत्रित करने के लिए भी किया जाता है। 1929 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग और रोग पैदा करने वाले बैक्टीरिया की संस्कृति पर काम कर रहे थे। अचानक उसने अपनी कल, कल्चर प्लेट में एक छोटे से हरे सांचे की बीजाणु देखे। उन्होंने देखा कि मोल्ड की उस उपस्थिति ने जीवाणु के विकास को रोक दिया। वास्तव में इसने इनमें से कई जीवाणु को भी मार डाला। इसमें मोल्ड पेनिसिलिन तैयार किया गया। जब कोई रोग फैलाने वाला सूक्ष्मजीव हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो शरीर हमलावर से लड़ने के लिए एंटीबॉडी पैदा करता है। शरीर यह भी याद रखता है कि दोबारा प्रवेश करने पर सूक्ष्मजीव से कैसे लड़ना है। यदि मरता या कमज़ोर रोगाणु को एक स्वर स्वस्थ शरीर में पैसा पेश किया जाता है तो शरीर उपयुक्त एंटीबायोटिक का उत्पादन करने हमलावर जीवाणु में लड़ता है और उन्हें मारता है। एंटी एंटीबॉडी शरीर में रहते हैं और हम हमेशा के लिए रोग पैदा करने वाले रोगाणु से सुरक्षित रहते हैं। इस तरह के टीका काम करता है। टीकाकरण है हैजा, तपेदिक, चेचक और हेपेटाइटिस सहित कई बीमारियों को रोका जा सकता है। एडवर्ड जेनर ने 1798 में चेचक टीके की खोज की थी। आपके बचपन में आपको कई बीमारियों से खुद को बचाने के लिए इंजेक्शन ने दिए गए होंगे। क्या आप इन रोगों की सूची बना सकते हैं? क्या अपने माता पिता से मदद ले सकते हैं? चलिए इसमें से कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, उनका भी देख लेते हैं अब आंसर। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने 1798 में चेचक के टीके की खोज की थी? इसमें आपका आंसर एडवर्ड जेनर या फिर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग या कॉल एनिकल्स या रोज लिंड फ्रैंकलिन। इसमें आपका आंसर होगा ए, एडवर्ड जेनर। फिर है सेकंड, जब रोगाणु जब रोग रोगाणुओं को ले जाने वाला कोई रोग हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो शरीर इससे लड़ने के लिए डैश पैदा करता है। इसमें आपका आंसर होगा बी, एंटीबॉडीज। फिर थर्ड क्वेश्चन, स्कॉटिश चिकित्सक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज किस वर्ष की थी? किस वर्ष की थी? ए 1932, 1987, 1947 या 1929। इसमें आपका आंसर होगा सी 1947। अब ये इंग्लिश में है यही पैसेज, सॉरी यहाँ 1947 नहीं होगा, यहाँ डी होगा 1929।
आते हैं अब नीचे, एक और नाइन्थ में एक और अनुच्छेद है, अनुच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मैं इस वाले पैसेज को आप पढ़ लेना, मैं इसके सिर्फ आपको आंसर बता दे रहा हूँ, तो आप देख लें। अगर आपको इस पैसेज के आंसर चाहिए तो आप मुझे कमेंट करना, मैं इसके भी आंसर लेके आऊँगा। मैं इसके आंसर इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि मेरी वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगी, इसलिए जो आगे वाले जो पैसेज आएंगे मैं उनके आंसर बताऊँगा, तो आप देख लें। ये आपका टेंथ है अनुच्छेद, चलो इसको पढ़ते हैं। धातु इलेक्ट्रोपॉजिटिव तत्व के वह आयन बनाने के लिए आसानी से इलेक्ट्रॉन खो सकते हैं। धातु विशेष भौतिक और साथ ही रासायनिक गुणों को प्रदर्शित करते हैं, जो पारे जैसे अपवादों को छोड़कर अधिकांश धातु तन्य और अत्याधरणीय होती हैं। यह गुण उन्हें वाणिज्यिक और हाथ साथ ही घरेलू उपयोग के लिए मूल्यवान बनाते हैं। पानी के साथ धातु की प्रतिक्रिया महत्वपूर्ण रासायनिक गुणों में से एक है। सोडियम और पोटेशियम जैसी धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया करते हैं, जबकि मैग्नीशियम गर्म पानी से प्रतिक्रिया करते हैं। एल्युमिनियम, जिंक जैसी धातुएं गर्म ठंडे पानी से अभिक्रिया नहीं करती, लेकिन भाप से आसानी से अभिक्रिया करती हैं। जब एक धातु गर्म ठंडे पानी के साथ प्रतिक्रिया करता है तो उत्पाद धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन होते हैं, और जब यह आप भाप के साथ प्रतिक्रिया करता है तो उत्पाद धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन होते हैं। सोडियम, पोटेशियम जैसी कुछ धातुएं जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करती हैं। इसमें आपका फर्स्ट है क्वेश्चन, जब जस्ता भाप के साथ प्रतिक्रिया करता है तो क्या उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न करता है? तो इसमें आपका आंसर होगा B Z Z N O. फिर पानी के साथ कैल्शियम की प्रतिक्रिया के दौरान धातु के टुकड़े तैरने लगते हैं, जिसके बनने के कारण। इसमें आपका आंसर होगा सी एच टू। निम्नलिखित में से सर्वाधिक धन्य धातु हैं, इसमें होगा ए यू ए इंग्लिश में लिखा when zinc react with steam it produce, इसमें आपका आंसर बी है जेड एन ओ। दोबारा देख लें इंग्लिश में, during the reaction of calcium with water pieces of metal start floating due to the formation of, इसमें आपका आंसर होगा H two C. Most ductile metal among the following is, इसमें आपका आंसर ए है ए यू। फिर आपका एक और है अनुच्छेद, अनुच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए इसे पढ़ते हैं। जब सभी समांतर किरणें किसी क्षुद्र या अनियमित पृष्ठ से परावर्तित होने के पश्चात समांतर नहीं होती माने तो ऐसे परावर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं। याद रखिए कि विसरित परावर्तन में भी परावर्तन के नियमों का सफलतापूर्वक पालन होता है। प्रकाश या विसरण गत्ते जैसे विषय परावर्तित पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है। इसके विपरीत दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं।
ये आपका छोटा सा पैसेज था, इसमें कुछ क्वेश्चन पूछे हैं। विसरित परावर्तन को क्या कहते हैं, चलिए इसका हम आंसर ढूंढते हैं। इसमें विसरित परावर्तन को क्या कहते हैं, जैसे कि यहाँ से ये हम्म किरणें किसी खुदरे या अनियमित पृष्ठ से परिवर्तित होने के पश्चात समांतर नहीं होती माने तो ऐसा परिवर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं। ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। और फिर सेकंड क्वेश्चन है, प्रकाश का विसरण कैसे विषय परिवर्तित पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है? तो इसमें होगा प्रकाश का विसरण गत्ते जैसे विषय परिवर्तित पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है। ये आपका सेकंड का आंसर हो जाएगा। अब थर्ड है, नियमित परावर्तन किसे कहते हैं? देखिए इसके विपरीत दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। ये आपका आंसर थर्ड का हो जाएगा। ये आपका इंग्लिश में। अब अब है आपका लास्ट प्रश्न बारह, कोई एक रेखा चित्र बनाइए मानव आंख या मेंढक जीवन का चक्र। Draw a diagram any one या ह्यूमन आई या फ्रॉग लाइफ साइकिल। आपको इन दो में से कोई बनाना होगा। और यहाँ पे आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर कंप्लीट होता है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर करें। Thank you.